तुडैंट्स विलकम टो यूट्यूब क्लासिज सवे श्टुडैंट्स लास्ट वीडियो में हमने बिम्भी सार के बारे में पढ़ा जो हर्यकवंस के सनस्थापक थे आज हम उनके जो उत्रा धिकारी हुए है अजाज सत्रु उनके बारे में पढ़ेंगे आज का जो हमारा टोपिक है वो है अजासत्रू आप जो वीडियो में देख रहे हैं यह जो पिच्चर है यह अजासत्रू की है अजासत्रू के बारे में जानेंगे अजासत्रू का जो टाइम है जो सासन की अवधी है कब से कब तक इन्होंने सासन किया वो हम देख लेते हैं इनका जो सासनकाल खा वो 492 BC से 460 BC रहा है 492 इसापूर से 460 इसापूर इनसे पहले के जो सासक थे पूर बढ़ती सासक जिनको बोलते हैं वो थे बिम्बी सार जो इनके पिता थे उत्तरवरती बाद के थे उद्यभद्र इनका जो जनम है वो 509 इसापूर में हुआ 509 इसापूर में और निधन जो है इनकी जो मरत्यू है वो 461 इसापूर में हो गई इनकी जो वाइफ थी उनका नाम इनकी पत्नी का जो नाम था वो था राजकुमारी वजीरा इनकी पत्नी का नाम राजकुमारी वजीरा था इनकी जो संतान थी मतलब इनके पुत्र थे उनका नाम था उदैभद्र बाद में इनके बाद के सासक इनके जो उत्राधिकारी होते हैं वो उद्यभद्र ही होंगे उद्यभद्र को उदाइन भी कहा जाता है इनका जो घराना है परिवार की जो बात करते हैं वो है हर्यकवंस सर्यक्वंद से थे ये सैकिन सासक है आजाज सत्रू पहले बिम्भी सार हुए हैं आप सभी बात याद रखेंगे पिता कौन थे बिम्भी सार और धरम था इनका जैन और बोड ये दोनों ही धरम को मानने वाले थे ऐसा कहा जाता है कि जैन गरंतों में इने जैन कहा गया है और मगद राजय पर सासं करने वाले सासक हैं इसलिए अजास त्रू ने अपना ध्यान उत्तरों पस्टिम पर भी केंददित किया कोसल और पस्टिम में कासी को अपने राजय में मिला लिया वज्जी संग के साथ युद के वर्णन में महासिला कंटक नाम के हत्यार का वर्णन मिलता है ऐसा कहा जाता है कि वज्जी संग के साथ जो इनका युद हुआ था वज्जी संग पर जब इन्होंने विजय प्राप्त की थी अजा सत्रू ने बजिसंके साहथ जो इंका यूद हुआ है, उसमें ये कहा जाता है, यूदं नाम का एक हतियार था, जिसका नाम था महा सिला नामक दो नए अस्तर उस जिनके मतल हतियार बोलते हैं इनका प्रियोग इन्यों ने किया था जो एक बड़े आकार के यंत्र थे इसमें बड़े बड़े पथरों को उच्छल कर मारा जाता था औा पिचर में देख सकते हैं ऐसा यह यंत्र थैं पाली ग्रंथों में अजास सत्रू का नाम अनीक स्थान पर आया है क्योंकि वह बुद्ध के समकालीन थे बुद्ध और महावीर स्वामी के समकालीन थे और मखली पुत्र गोसाल के समकालीन थे और इनी के समय में इन सभी को इन तीनों को बुद्ध को और महावीर को और मखली मंत्री थे उनका नाम वसकर था इन्होंने क्या किया था कि लिच्छवियों में फूट डाली थी और अपने सामराजे का विस्तार किया था और वैसाली को नस्ट करने में उसे 16 साल का लंबा समय लगा था जिससे कि उन्होंने सफलताएं इसलिए मिली क्योंकि इस युद में उन्होंने जो दो मैंने हत्यारों के नाम बताएं रत मुसल और महासिला कंटक नामक दो अस्त्रों का परियोग किया इसलिए इस युद में सफलता प्राप्त हुई इतिहास कारोद्वारा दर्ज अजास सत्रू की म्रत्यू का जो खाता है मतल़ जो अजास सत्रू की म्रत्यू है वो कब हुई है 560 में 560 इसापूर में इनकी म्रत्यू मानी जाती है ज्यादा तर इतिहास कारोद्वारा इतिहास में इन्हें पित्रहंता वंस के नाम से भी जान जैन ग्रान्त आवसक चोनी के अनुसार अजास सत्रु भगवाण महावीर से मिलने गए थे और इन समयमे इम् Eco के समय पर्थम बोध संगति का आयोजन किया गया थे राज माद स्पूर्थ पर्थम बोच संगति का आयोजन किया गया था क्योंकि ये जैन धरम को भी मानते थे और बोचницंव को Ama नहीं के समय में हुई है कहाँ पर विद्य राज गरह में और गुफा थी सप्धपर्णी सप्धपर्णी गुफा में पर्थम बोच संगती कायोजन अजास सत्रू के समय में ही हुआ इनकी सफलतायों के बारे में देख लेते हैं कि अजास सत्रू के खिलाप संगर्ष छेड़ देते हैं वो संगर्ष करने लगते हैं अजास सत्रू के खिलाप प्राजित परसंजीत स्रावस्ति भाग गए लेकिन दूसरे युद संगर्ष में अजाज सत्रू प्राजित हो गए लेकिन परसंजीत ने अपनी पुत्री वजीरा का विवा अजाज सत्रू से कर कासी को दहेज में दे दिया इन्होंने क्या कि अपनी पुत्री वजीरा का विभा कर दिया परसंजित की पुत्री थी वजीरा जो अजाज सत्रू की पत्नी बनती है और उनके से शादी कर देते हैं यह कासी जो राजे है वो दहेज में इनको दे देते हैं लिच्छवी राजकुमारी चेलना बिम्भी सार की पतनी थी जिससे उत्पन दो पुत्री हल और बेहल को उसने अपना हाती और रतन का एक हार दिया था उसकी जो दो पुत्री थी हल और बेहल उसने क्या किया था कि अपना हाती और रतनों का हार दिया अजा सत्रू ने लिच्छवियों के खिलाप युद घोसित कर दिया और वसकर से लिच्छवियों के बीच फूट डलवा दिवसकर कौन थे? इनके सेना पती थे और वसकर से लिच्छवियों के बीच फूट डलवा डाल कर उसे लिछवियों के खिलाब फूर डालकर उसे प्राजित कर दिया और लिछवी अपने राजय में मिला लिए जो लिछवी राजय था जो गण राजय था ये उसे अपने राजय में मिला लेते हैं मगद में मिला लेते हैं अजास सत्रू ने मल जो संग है उस पर भी आक्रमन कर अपने अधिकार में कर लिया उस पर उन्होंने आक्रमन कियार उसे अपने अधिकार में कर लिया मल संग पर भी नोने आक्रमन कियार उसे अपने अधिकार में कर लिया जैसे कि मैंने आप सबी को बताया है कि बोध जो गरंथ है वो कहते हैं कि येजन धरवन नम добी बताया गया है लेकिन भरूतिस्तूप की एक वेदिका के उपर अजास्तूप बुध की वंढ़ना करते हुआ दिखाये गई भरूत का जो इस्तूप है उसकी जो वेदी का है उस पर अजा सत्रू को बुद्ध की बंदना करते हुए उन्हें दिखाया गया है सिहली अनुसरूतियों के अनुसार उन्हें लगबग 32 वर्सों तक उन्होंने सासन किया और 460 इसापूर में अपने पुत्र उदियन द्वारावे मारे गए उनके जो पुत्र थे उदियन जिसका नाम उदैभद्र मैंने बताया उदैभद्र ऊदाइन उदाइन या उदियन पट्र उनके द्वाराये मारे जाते हैं अजा सत्रू के सासनकाल में महात्मा बुद 463 इसापूर में महा निर्वान तथा महावीर को भी केवल्य की प्राप्ती हुई महावीर को भी केवल्य की प्राप्ती हुई तो यह इनकी सफलताई थी इनुह ने काफी सफलताई प्राप्त की है इन्हों χत्रे का सामना करने के लिए जाज सत्रू ने राजगर ह une Kris 생殼 राजगर ता राजगर हो न subject किले बंदी कर दीद拥ी दिवारे के जो अवसेश हैं वह आज हमें commission कहा जाता है पुन्तु जो आज़ा सत्रू के जीवन काल्मी अवंति को मगद पर हमला करने का अफसर नहीं मिला अजा सत्रू के समय में ही बुदर महावीर मखली पुत्र गोसाल जैसे विबूतियों को निर्मान की प्राप्तियों यह मैं आपको बता चुकी हूँ कि इन तीनों को निर्वान प्राप्त हुआ था इनी के टाइम पर सो स्टूडेंट्स अपने राजे की रक्षय की इनों ने और मगद को मगद सामराजे का विस्तार किया आज की वीडियो में इतना ही नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टोपिक की बात करेंगे है वे गूड डेग